What's happening guys, this is Electra. तो लास्ट एपिसोड में हम लोग गए थे इंट्रोडक्शन सेक्टर, क्योंकि गाइस अभी हम निकले हुए हैं क्वीन बाउंसीला की सेप्टर लेने के लिए, ताकि जो मॉन्स्टर्स उसकी पॉकेट में से निकले हैं हम उनको वापस से बंद कर सकें। और ये काम सिर्फ और सिर्फ क्वीन के सेप्टर से ही पॉसिबल है। बट गाइस उसको लेने के लिए हमें ये वाला डोर ओपन करना पड़ेगा, जिसके लिए हम अलग अलग सेक्टर्स में जाकर ये सारे स्विचेस ग्रीन कर रहे हैं। और गाइस ये काम हमें जल्दी से जल्दी करना होगा, क्योंकि उन मॉन्स्टर्स में से एक मॉन्स्टर बैनबलीना को किडनैप करके ले गया है। तो हेडफोन्स लगा लो, बहुत ज्यादा मजा आने वाला है। Let's go. Okay guys, तो हम वापस से आ चुके हैं इसी वाले डोर के पास, और जैसा मैंने आपको बताया कि इसको ओपन करने के लिए हमें बाकी के स्विचेस ग्रीन करने होंगे। और लास्ट एपिसोड में हमने इंट्रोडक्शन सेक्टर में जाकर ये वाला स्विच ग्रीन कर दिया था, और आज बारी है हमारे नेक्स्ट सेक्टर की, जिसका नाम है पोटेंशियलिटी सेक्टर। वैसे गाइस वहां जाने से पहले एक बारी इसको देखो। लास्ट एपिसोड में जब ये एलिवेटर के पास पड़ा हुआ था तो मुझे लगा ये मर चुका है, बट अभी तो यहाँ पे शांति से बैठा हुआ है, और अभी ये शायद से थोड़ा सा गुस्सा है और बिटर गिगल को घूर रहा है। खैर इन दोनों को यहीं पे छोड़ते हैं फिलहाल। अभी हम चलते हैं पोटेंशियलिटी सेक्टर, देखते हैं वहां पे हमें और क्या क्या देखने को मिल सकता है। और गाइस ये रहा अपना प्यारा सा ड्रोन, जिसके अंदर अभी एक लाइट लगी हुई है, जिसकी मदद से मैं यहाँ पे आगे जा सकता हूँ, क्योंकि गाइस यहाँ पे बहुत ज्यादा अंधेरा है। तो लास्ट एपिसोड में ये वाला एरो फॉलो करते हुए हम गए थे सामने उस वाली जगह पर, जो हमें लेके जाता है सीधा इंट्रोडक्शन सेक्टर में। वैसे गाइस जब वो मॉन्स्टर वहां पे हमारा डोर नॉक कर रहा था तो भाई मुझे लगा था वो दरवाजा तोड़ के सीधा अंदर आ जाएगा। और अभी अभी ये फ्लैश लाइट, अबे भाई ये इसको क्या हुआ? शायद से गाइस मैं यहाँ पे होकर आ चुका हूँ, तो शायद से अब ये वाली फ्लैश लाइट्स काम करना स्टार्ट कर। ऊ भाई ये क्या है गाइस, मुझे यहाँ से किसी की आवाज आ रही है, और ये भाई चारों तरफ से आ रही है। ओ भाई साहब ये वहां से भी आ रही है। बट गाइस वहां पे तो स्टिंगर फ्लिन और बिटर गिगल ऑलरेडी बैठे हुए हैं, तो वहां पे तो कोई है नहीं। बट गाइस शायद से ये आवाज उन मॉन्स्टर्स की है जो यहाँ पे अंधेरे में छुप के बैठे हुए हैं, और अगर मैं यहाँ पे बिल्कुल भी बाहर निकला तो शायद से वो मुझे मार डालेंगे। बट वो तो अच्छा यहाँ पे लाइट जल रही है। और गाइस इनकी आवाज सुन के मुझे इतना तो पता चल गया है कि ये एक नहीं बल्कि बहुत सारे मॉन्स्टर्स हैं। ओके सामने से मुझे आवाज आ रही है, काम करता हूँ गाइस मैं अपना ड्रोन यहाँ पे भेजता हूँ। यहाँ पे लाइट होगी तो शायद से मुझे दिखाई देगा कि आखिरकार इस अंधेरे के अंदर खड़ा कौन है। बट गाइस यहाँ पे मुझे कुछ दिखाई नहीं दे रहा है और आवाज भी यहीं से आ रही है। भाई जो हेडफोन लगा के देख रहा होगा उसको पता चल रहा होगा कि ये आवाज यहाँ पे चारों तरफ से आ रही है। और गाइस एक चीज मैंने अभी अभी नोटिस करी है कि ये सारे मॉन्स्टर यहाँ पे सिर्फ एक ही चीज बोल रहे हैं। ये देखो अभी इस मॉन्स्टर ने बोला है दा दा दू, और गाइस मैंने सुना है कि यहाँ पे एक मॉन्स्टर है जिसका नाम है सर डाडा डू. अभी गाइस एक काम करते हैं, फिलहाल इस जगह से बाहर निकलते हैं। भाई मैं नहीं चाहता कि वो मॉन्स्टर्स मुझ पर भी अटैक कर दे। वैसे जब तक मैं लाइट के अंदर खड़ा हूँ तब तक मैं सेफ हूँ, बट फिर भी यार इन लाइट्स का भरोसा नहीं है। वैसे गाइस जो मॉन्स्टर बैनबलीना को किडनैप करके लेके गया वो गया था सामने की तरफ, और शेरिफ टोटसर भी उसी के साथ उसके पीछे पीछे गया था। बट गाइस अभी मुझे ये नहीं समझ आ रहा कि वो दोनों सेफ है या फिर उनके साथ भी कुछ बुरा हुआ है। बट यहाँ पे मुझे कुछ एरो वगैरह दिखाई नहीं दे रहा है, तो इसका मतलब मुझे सामने की तरफ नहीं जाना है। और यहाँ पे एक एरो है, और साथ ही में मुझे यहाँ पे एक रास्ता भी दिखाई दे रहा है जहाँ पे ये कुछ लैंप्स लगे हुए, बट ये अपने आप नहीं ऑन हो रहे। खैर मुझे कोई दिक्कत नहीं है, मेरे पास मेरा ड्रोन है तो वही काफी है। Let's go भाई, अभी मैं अपने ड्रोन को यहाँ पे डायरेक्शन देता हूँ सामने की तरफ, और वो तो अच्छा है कि मुझे यहाँ पे अंधेरे में एक रास्ता दिखाई दे रहा है, वरना यहाँ पे इतना ज्यादा अंधेरा है कि मुझे पता नहीं चलेगा मैं किस डायरेक्शन में मूव हो रहा हूँ। ओके अभी यहाँ पे लैंप्स वगैरह मुझे दिखाई तो दे रहे थे बट अभी वो बंद हो चुके हैं। खैर कोई दिक्कत नहीं है, मैं सामने की तरफ ही जाता रहता हूँ। वैसे गाइस अगर देखा जाए तो ये सारी चीजें बिटर गिगल की वजह से ही हो रही है, उसी की वजह से वो सारे मॉन्स्टर्स बाहर आ गए थे और अब वो मॉन्स्टर्स हमारे पीछे पड़े हुए हैं। बट शायद से अभी उसको पता चल गया कि उसने काफी ज्यादा बड़ी गलती करी है और वो हमारी हेल्प करना चाहता है। बट गाइस मुझे उस पर बिल्कुल भी भरोसा नहीं करना चाहिए। भाई ये भी हो सकता है कि वो एक्टिंग कर रहा हो, क्योंकि जैसा हमने अभी देखा है कि वो मॉन्स्टर बैनबेलिना को किडनैप करके ले गया है, तो इसका मतलब कि वो इन पर भी अटैक कर सकता है। वैसे मुझे नहीं पता कि वो एक्टिंग कर रहा है फिर सच में हमारी हेल्प करना चाहता है। वैसे उसी ने मुझे बताया था कि हमें पोटेंशियलिटी सेक्टर जाना है, तो पता नहीं भाई कुछ भी हो सकता है। और गाइस शायद से अभी मैं अपनी जगह पर पहुंच चुका हूं, क्योंकि सामने मुझे रास्ता दिखाई दे रहा है। और भाई ये अचानक से क्या हुआ? ओ, मुझे अभी वापस से वही वाली आवाज आना स्टार्ट हो गई है। ओके गाइस अभी वो मॉन्स्टर मेरे जस्ट साइड में खड़ा हुआ है। अगर मैं यहाँ पे हल्का सा भी रोशनी से निकला तो वो मुझ पर अटैक कर देगा। मैं भाग के यहाँ पे आ जाता हूँ। ओके अभी अपने ड्रोन को यहाँ पे सामने की तरफ टारगेट करता हूँ। वैसे ये लाइट अब अपने आप जलने लग रही है, बट भाई मैं बिल्कुल भी रिस्क नहीं लेना चाहता भाई, ये कभी भी बंद हो जाती है। ओके गाइस तो मैं ऑलमोस्ट पहुंच चुका हूँ उस जगह पे जहाँ पे मुझे आना है और यहाँ पे एक एरो बना हुआ है और सामने यहाँ पर एक डोर है और लेफ्ट साइड में ऊपर एक और जगह है, लेकिन पहले मैं अपने ड्रोन को यहाँ पे बुला लेता हूँ। ओके गाइस तो अभी मैं आ चुका हूँ इस वाले डोर के पास और यहाँ पे एक येलो कार्ड की जगह है, बट कार्ड मेरे पास नहीं है। शायद से पहले मुझे ऊपर जाना चाहिए, क्या पता मुझे यहाँ पे कार्ड वगैरह मिल जाए। और भाई यहाँ पे कार्ड पड़ा हुआ है और भाई यही है वो रोबोट जिसके पीछे banban और नैब नैब की बहुत तगड़ी फाइट हुई थी। वैसे उसके बाद से मुझे banban कहीं दिखाई नहीं दिया भाई, उसका खून बहुत ज्यादा बह गया था और अभी इसको मुझे उठाना है क्या? ओके डॉट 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 पता नहीं क्या है। हाँ तो गाइस मैं कह रहा था कि उस फाइट के बाद मुझे banban अभी तक नजर नहीं आया है। वैसे दिखाई तो मुझे नैब नैब भी नहीं दिया है, बट वो काफी ज्यादा घटिया है, मुझे banban से मतलब है। हालांकि banban ने भी हम पर पहले अटैक करा था, बट शायद से वो अभी ठीक हो चुका है। बट मैंने ये वाला डोर अभी ओपन कर दिया है, लेट्स गो। ओ भाई साहब ये क्या है? ये तो मुझे कुछ म्यूजियम टाइप लग रहा है और यहाँ पे ये जेस्टर वगैरह खड़े हुए हैं। क्या ये जिंदा है? ओ okay अच्छा गाइस ये अभी यहाँ पे
Come on, man, we have to get back together.
Not a chance.
आधे आधे खड़े हुए हैं।
Your jokes are trash.
Okay
You'll have one leg. Everybody will think you're the joke when you're hopping around like a bunny.
भाई ये अभी एक दूसरे का मजाक उड़ा रहे हैं।
We must get back together to prevent that.
अच्छा तो अभी ये बोल रहा है कि हम दोनों को साथ में जुड़ जाना चाहिए क्योंकि अभी ये क्योंकि आधे आधे खड़े हुए हैं यार।
Oh, you make a good point. Let me think about it for a second.
ओके ओ भाई साहब ये इसने क्या करा?
Never!
इस बंदे ने उसको लात मारी और खुद भी नीचे कूद गया। और गाइस यहाँ पे मुझे एक और रास्ता दिखाई दे रहा है, बट ये हुआ क्या भाई? उसने उसको बोला कि हम दोनों को साथ आ जाना चाहिए, उसने बोला कि एक सेकंड मुझे सोचने का टाइम दो और उसको लात मार के खुद भी नीचे गिर गया और उसको भी गिरा दिया। खैर वो सब तो ठीक है, लेकिन यहाँ पे जो रास्ता मुझे दिखाई दे रहा है मैं यहाँ पे जाऊंगा कैसे? वैसे मैं यहाँ पे जंप मारू तो, बट मुझे लग रहा है कि शायद से मैं नीचे गिर जाऊंगा, तो फिलहाल अभी यहाँ पे रुक जाते हैं, पहले देखते हैं यहाँ पे और क्या क्या चीजें हैं। ओके गाइस तो यहाँ पे तीन डोर मैं देख पा रहा हूँ, जिसमें से एक डोर शायद से एक्टिवेटेड है और बाकी के डोर्स के लॉक अभी डीएक्टिवेट है। और जैसा मैंने कहा था अभी मैं यहाँ पे कार्ड नहीं लगा सकता हूँ। एक बार बीच वाले डोर के पास चलते हैं और यहाँ पे तो लॉक ही नहीं है, बट इस वाले डोर के लॉक के अंदर पावर आ रही है, बट इसका कार्ड मेरे पास नहीं है। इसका मतलब गाइस शायद से अभी मुझे नीचे की तरफ ही जाना चाहिए और यहाँ पे एक और रास्ता है, क्या ये भी मुझे नीचे की तरफ ही लेके जा रहा है? ओके गाइस तो यहाँ से मैं सेफली नीचे जा सकता हूँ, लेकिन उससे पहले मुझे सामने वहां पे एक चीज दिखाई दी है। ओके तो सबसे पहले एक बार वहां पे चलकर देखते हैं। भाई मैं यहाँ पे आराम आराम से जाने वाला हूँ। अबे भाई ये तो एक नॉर्मल सी हैट है, मुझे लगा शायद से कोई कार्ड या फिर कोई टेप वगैरह पड़ी होगी। और गाइस यहाँ पर तो एक प्रॉपर रास्ता बना रखा है जिससे मैं नीचे जा सकता हूँ, लेकिन let's go. Okay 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 let's go. अभी मैं फाइनली आ चुका हूँ यहाँ पे नीचे वाले रास्ते पर और ये क्या चीज पड़ी हुई है? ओके तो यहाँ पर मुझे एक और टेप मिली है। वैसे गाइस अभी मेरे पास दो टेप हो चुकी है, एक हमें मिली थी इंट्रोडक्शन सेक्टर में और एक अभी मुझे यहाँ से मिल चुकी है। खैर वो सब तो ठीक है, लेकिन यहाँ पे गाइस मैं कुछ बटन देख पा रहा हूँ जिससे शायद से ये वाला डोर ओपन होगा। तो सबसे पहले अपने ड्रोन को यहाँ पे बुलाते हैं। तो सबसे पहले गाइस ये वाला बटन एक बार प्रेस कर देते हैं, बट वहां तक मेरा ड्रोन पहुंच नहीं पाया। क्यों? अभी मैंने इसको वापस से सिग्नल दिया बट ये उसके आगे जा नहीं पा रहा है। ये क्या सीन है भाई? शायद से मुझे ये वाला बटन पहले दबाना पड़ेगा। ओके मैंने इस वाले बटन को प्रेस तो कर दिया जिससे ये वाला बटन और एक्टिवेट हो चुका है। लेट्स गो गाइस, अभी मैंने दोनों बटन एक्टिवेट कर दिया और यहाँ पे एक कार्ड लगाने की जगह है जिसको मैंने अप्लाई कर दिया है। लेट्स गो। अभी ओ भाई साहब यहाँ पे एक और बिटर गिगल बैठा हुआ है। वैसे guys garten of banban 4 में हमने देखा था कि ये सारे बिटर गिगल एक लैब के अंदर बनाए जाते हैं, बट ये बाहर कैसे आया वो मुझे नहीं पता। खैर वो सब तो ठीक है, लेकिन गाइस अभी मुझे इसी वाले रास्ते पे जाना है और यहाँ पे ये बैठा हुआ है। मैं एक काम करता हूँ भाई, यहाँ से घूम के निकल जाता हूँ। इन लोगों पर भाई मुझे बिल्कुल भी भरोसा नहीं है। एक banban ही है जिसपे मुझे थोड़ा बहुत ट्रस्ट है।
I will find it the perfect joke.
Okay क्या?
I might have lost a leg, but it will all be worth it in the end.
अच्छा इसके पैर नहीं है।
I just have to make sure I don't lose the other one.
अबे क्या अजीब है भाई ये।
<laughs> But I must remember, absolutely no more jokes about being trapped in a kangaroo's pouch.
हाँ।
<laughs>
ओके तो शायद से ये अभी नॉटी वंस की बात कर रहा है और इसका एक पैर नहीं है। वैसे अच्छा ही है इसका पैर नहीं है भाई, होता तो मेरे ही पीछे पड़ जाता, लेकिन अभी फिलहाल मुझे ऊपर जाना है या फिर नीचे। ओके तो पहले एक बार ऊपर चल के देखते हैं, और भाई तू अगर ऊपर आ गया तो तेरे सीधा ड्रोन फेंक के मारूंगा, दूसरा भी पैर नहीं बचेगा। और अच्छी बात तो ये है कि हमें येलो कार्ड मिल चुका है, तो वो मैं यहाँ पे पूरी की पूरी इस म्यूजियम में लगा सकता हूँ। पता नहीं है म्यूजियम, ओ भाई banban भाई ये यहाँ पर खड़ा हुआ है और लेट्स गो अभी, अबे मैं तो वापस से ऊपर आ गया। गाइस मैं बोल ही रहा था कि banban मुझे कहीं दिखाई नहीं दिया और अभी ये मेरे सामने खड़ा हुआ है।
Glad to know you survived the madness happening outside. I've seen cases escape containment before, but nothing this crazy.
okay वैसे मुझे इसको देख के पता नहीं क्यों अच्छा लग रहा है, हालांकि इसने भी मुझ पे बहुत बार अटैक करा हुआ है।
You're not much of a talker, so I'm going to assume you're here for an important reason.
हाँ भाई मैं यहाँ पे बहुत ज्यादा जरूरी काम से आया हुआ हूँ।
You wouldn't risk your life to be here otherwise.
Okay
Whatever it is, I'll come with you.
अभी मुझे शायद से इसको फॉलो करना चाहिए। और क्या भाई इस डोर को एक्टिवेट तो कर। गाइस अभी तक इस डोर के अंदर पावर नहीं आई है और इसने मुझे कुछ खास बताया नहीं है जिससे मुझे पता चले कि यहाँ पे करना क्या है। बट अच्छी चीज तो ये है कि भाई अब हमारे साथ banban आ चुका है। हालांकि बहुत पहले इसने मुझ पर अटैक करा था और मेरे सारे कार्ड्स छीन लिए थे, बट अभी मुझे काफी ज्यादा सही लग रहा है। बट अभी मैं इस डोर को ओपन कैसे करूं भाई, मुझे यहाँ से बाहर भी तो निकलना है। एक बार वापस इस वाले डोर को ट्राई करते हैं, शायद से अभी मेरे पास इसको ओपन करने का कोई रास्ता हो, बट यार ये तो बंद ही है। शायद से आसपास यहाँ पे कहीं पर्पल कार्ड पड़ा हो जिसको मैंने अभी तक देखा नहीं है। वैसे यहाँ पे सारी की सारी चेयर्स तो खाली पड़ी हुई है, ये वाली साइड भी सारी खाली पड़ी हुई है। और गाइस अभी हम आ चुके हैं पोटेंशियलिटी सेक्टर। अभी मुझे बस जल्दी से गाइस वो वाला बटन प्रेस करना है जिससे बाहर का एक और स्विच ग्रीन हो जाए और मैं इस जगह से बाहर निकल जाऊं। क्या मुझे यहीं पर जंप मारनी पड़ेगी तभी वो कार्ड मुझे मिलेगा? एक बारी आगे चलते हैं, वैसे यहाँ पर तो कुछ भी नहीं है। एक बारी गाइस वापस से नीचे चल के देखते हैं, शायद से मैं यहाँ पे कुछ मिस कर रहा हूँ। एक तो मुझे ये नहीं समझ आ रहा कि इस वाले बटन को मैं प्रेस कैसे करूंगा। ऐसा तो नहीं है कि कार्ड इसके पास पड़ा हो, बट इसके पास तो कुछ भी नहीं है। वैसे गाइस ये वाला डोर ओपन करके मैं गया हूँ सीधा यहाँ पे ऊपर की तरफ और यहाँ पे एक और सीढ़ी है जिसको मैंने अभी तक नहीं देखा था। और यहाँ पे ऊपर बहुत ज्यादा अंधेरा है, जहाँ पे जाने के लिए मुझे सबसे पहले अपने ड्रोन को बुलाना पड़ेगा। तो लेट्स गो। चल भाई ड्रोन, तेरा बहुत ज्यादा जरूरी काम आ चुका है, अभी हम दोनों को जाना है ऊपर की तरफ। वैसे banban वहां पर खड़ा हो चुका है, ये हमारे साथ नहीं आने वाला क्या? खैर एक बारी पहले खुद ही जाकर देखते हैं। और जैसा मैंने सोचा था गाइस, यहाँ पे ऊपर एक और फ्लोर है और यहाँ पे बहुत ज्यादा अंधेरा है, बट मुझे जाना किस तरफ है, लेफ्ट या फिर राइट? वैसे सारे के सारे रास्ते आपस में कनेक्ट ही होते हैं, तो एक बारी राइट ही चल के देखते हैं। और मुझे नहीं लग रहा गाइस यहाँ पे मुझे और कुछ काम का मिल सकता है। मुझे ना अभी सारे के सारे कॉर्नर चेक करने हैं भाई। यहाँ पे हो सकता है कि हमारा पर्पल कार्ड पड़ा हो, इधर भी नहीं है, सामने चलते हैं, क्या पता यहाँ पर पड़ा हो, लेकिन गाइस यहाँ पर भी नहीं है। और यहाँ पे मैंने अभी कुछ देखा क्या? नहीं गाइस, इस वाले फ्लोर पर तो कुछ भी नहीं है। एक बारी वापस से नीचे चलते हैं। मैं एक काम करता हूँ गाइस, अभी गाइस मेरे दिमाग में एक बहुत मस्त आइडिया है, क्यों ना मैं यहाँ पे जाके खड़ा हो जाऊं और यहाँ पे अपने ड्रोन को अगर मैं टारगेट करूं तो शायद से वो उस जगह पे जाके उस बटन को प्रेस कर देगा, क्योंकि गाइस शायद से मुझे लग रहा है कि अपने ड्रोन की भी ना एक लिमिट है। ओके तो ड्रोन अपना यहाँ पर आ चुका है, अब डायरेक्ट करते हैं इसको सीधा इस वाली डायरेक्शन में। लेट्स गो भाई, बटन प्रेस कर दे भाई। उस बटन में ही कुछ है क्या? मैं उसको प्रेस ही नहीं कर पा रहा हूँ। वैसे गाइस अभी मैं गया था यहाँ पे ऊपर वाले फ्लोर पे, तो अभी मैं एक काम करता हूँ, यहाँ पे नीचे की तरफ भी जाके देखते हैं। ओके तो धीरे धीरे चलते हैं नीचे की तरफ, और भाई यहाँ पे एक और फ्लोर है। आ, यहाँ पे भी कुछ काम का मुझे दिखाई नहीं दे रहा है भाई, कहीं पे तो कुछ पड़ा हो यार। ये क्या सीन है भाई, मैं फिर जाऊंगा कहाँ पे? ओ भाई साहब, भाई अब मुझे समझ आया यहाँ पे करना क्या है। गाइस यहाँ पे जो एक क्रॉस बना हुआ है, मुझे बस इसको यहाँ पे टारगेट करना है, लेकिन अपने ड्रोन को पहले मुझे नीचे वाले फ्लोर पर भेजना पड़ेगा। अबे यार इतना इजी काम था, मुझे तब से समझ ही नहीं आ रहा भाई। मुझे एक चीज का ध्यान रखना पड़ेगा, जिस भी जगह पर मुझे ये क्रॉस दिखेगा इसका मतलब ये है कि मुझे अपने ड्रोन को यहाँ पे टारगेट करना है। भाई साहब इतना छोटा सा काम था, मैं तब से अपना दिमाग इतना लगाए जा रहा हूँ। चलो ठीक है, फिलहाल अभी नीचे की तरफ चलते हैं, पहले अपने ड्रोन को यहाँ पे सेंटर में टारगेट कर देते हैं। लेट्स गो. अभी मैं अपने ड्रोन को यहाँ पे टेलीपोर्ट करवाता हूँ और इसको मैं भेजता हूँ इस जगह पर। ओके गाइस, तो अपने ड्रोन की पोजीशन चेंज करके मैंने इसको खड़ा कर दिया है इस जगह पर, और अब मुझे जाना है सीधा ऊपर वाले फ्लोर पर उस येलो वाले टारगेट पे अपना ड्रोन को टारगेट करने के लिए। भाई सच में यार इतना छोटा सा काम था और मैं इस चीज के लिए तब से इतना दिमाग लगा रहा था। चलो ठीक है, मैंने अपने ड्रोन को यहाँ पे फाइनली टारगेट कर दिया है और अभी मैंने ये वाला बटन प्रेस कर दिया है और शायद से गाइस अब यहाँ पे जिस भी बटन के अंदर पावर नहीं आ रही थी उसके अंदर पावर आ चुकी है। लेट्स गो भाई, फाइनली इस डोर के अंदर पावर आ चुकी है और अब भी ये ओपन हो चुका है। ओके banban भाई तू आगे चल, लेट्स गो भाई। अच्छा है वो तो ये हमारे साथ है, लेकिन यहाँ पे अंधेरा। भाई तुझे कुछ नहीं कहेंगे, मुझे तो कहेंगे। रुक जा, मुझे ड्रोन को बुलाने दे। क्या मुझे आगे बढ़ना चाहिए? वैसे banban अपने साथ तो है। ओके यहाँ पे एक सीढ़ी ऊपर की तरफ जा रही है जो मुझे दिखाई नहीं दे रही है। ओके गाइस, तो अभी मैं यहाँ पे बहुत ज्यादा आगे आ चुका हूँ। मुझे नहीं पता मैं कहाँ पर जा रहा हूँ, बट सामने मुझे एक लाइट दिखाई दे रही है और ये कोई सीढ़ी है जो मुझे लगातार ऊपर वाले फ्लोर पर ही लेकर आए जा रही है। और banban यहाँ पर आके खड़ा हो चुका है। ओ भाई साहब गाइस, यहाँ पे बैनबलीना नहीं, ये बैनबलीना नहीं है, ये कुछ तो है जो बैनबलीना जैसा दिख रहा है, बट ये बैनबलीना तो नहीं है। और साथ ही में गाइस यहाँ पे बहुत सारे रोबोट भी रखे हुए हैं जो हमने पहले देखे थे। वैसे banban अपने साथ है तो मुझे डरने की जरूरत नहीं है भाई। ये वाला डोर अभी मैं ओपन करता हूँ, लेकिन इसके पीछे ही खड़ा हो जाता हूँ जाके।
ओके शायद से अभी हम सेफ है। बैन बैन भाई मुझे बचा लियो, वैसे कुछ दिक्कत तो नहीं लग रही मुझे, लेकिन जो ये साउंड है भाई मुझे लग रहा है कुछ ना कुछ तो दिक्कत है।
Look at this place.
Okay
It seems really familiar, but I'm not sure where I could have ever seen something like this.
Okay हाँ वैसे ये जगह तो काफी ज्यादा अजीब है। हाँ तो ये monster, अच्छा ये बैन बिली ने नहीं बैन बैन है और ये उसका स्टैचू है, और ऐसे यहाँ पे सेम दो स्टैचू है और बैन बैन वहां पे जाके खड़ा हो चुका है, शायद मुझे इसके पास जाना चाहिए। ओके तो यहाँ पर भी एक छोटा सा रूम है जिसके अंदर गाइस शायद से वो वाला स्विच है जिससे मैं बाहर मेन डोर का एक और स्विच ग्रीन कर सकता हूँ। तो शायद से गाइस मुझे यहाँ पे कोई पजल वगैरह सॉल्व करनी पड़ेगी पहले, बट उससे पहले एक बार इस जगह को प्रॉपरली देख लेते हैं। भाई ये जगह बना क्या रखी है, एक तो मुझे अभी तक यकीन नहीं होता कि इस किंडरगार्टन में अंडरग्राउंड इतनी ज्यादा बड़ी जगह है। भाई अभी हम आ चुके हैं माइनस सिक्स फ्लोर पर। मुझे तो लग रहा है भाई ये एडमिशन वगैरह ऐसे ही लेते होंगे, यहाँ पे बच्चों को लाके बंदी करने का काम होगा इनका, क्योंकि इतना ज्यादा प्लान्ड है ये सब कुछ। खैर ज्यादा बकवास नहीं करते, अभी देखते हैं यहाँ पे करना क्या है। बैन बैन बल्ब डोर और ये कुछ बल्ब है, क्या मुझे यहाँ पे कुछ ला के रखना है या फिर इस वाले बल्ब में लाइट ऑन करनी है? ये वाले बल्ब ग्लो कर रहे हैं बट ये ऑफ है। अच्छा यहाँ पे कुछ लिखा हुआ है, exercising is the best way to becoming jumbo, better start pushing. Okay तो मुझे यहाँ पे कुछ पुश करना है, इतना तो मुझे समझ आ गया है, और मैं इसको कुछ कर नहीं पा रहा हूँ, लेकिन यार मैं बार बार बटन प्रेस कर रहा हूँ बट इससे कुछ हो नहीं रहा है। एक काम करता हूँ भाई, यहाँ पे जितने भी सारे रखे हुए हैं ना उन सबको प्रेस करके देखते हैं, किसी ना किसी में से तो कुछ ना कुछ होना चाहिए। ओह अच्छा ये खिसक गया यहाँ पर। अब ये मत कहना भाई ये कोई चेस वगैरह का गेम है, वैसे चेस मुझे आता तो है बट ये चेस जैसा दिख नहीं रहा है। ओके गाइस तो ये थोड़ा बहुत मुझे समझ आ रहा है, मतलब इन चीजों को मुझे मूव करना है और शायद से ये रास्ता मुझे डायरेक्ट करना है इस वाले बल्ब की तरफ, जिससे अगर ये ग्लो होगा तो वो वाला डोर ओपन हो सकता है। ओके तो यहाँ के मैंने सारे के सारे ये स्टैचूज प्रेस कर दिया, लेकिन इनसे कुछ हुआ नहीं। एक बार इस वाली जगह पर देखते हैं। वैसे इस वाली जगह पर यहाँ पे सिर्फ पांच रोबोट्स है और वहां पे ये बहुत सारे रखे हुए हैं। अपने ड्रोन से भी कुछ नहीं हो रहा। इस रूम के अंदर कोई हिंट वगैरह लिखी थी जो मैंने मिस कर दिया? नहीं यार यहाँ पे तो कुछ भी नहीं है। वैसे ये रूम मुझे ऐसा लग रहा है जैसे माइनक्राफ्ट में नेदर पोर्टल में रेड वाले स्टोन्स होते हैं ना, उससे बनाया हुआ है। माइनक्राफ्ट तो ठीक है बट मुझे यहाँ पे क्या करना है यार? ओके तो यहाँ पे एक नोट रखा हुआ है, वैसे मैं इसको पढ़ता नहीं हूँ लेकिन आज ये पढ़ना बहुत ज्यादा जरूरी है। वैसे इससे मुझे कुछ खास समझ नहीं आया बट इतना मुझे पता है कि कोई केस एट है जो एक बंदा, ओ भाई साहब ये यहाँ पे कार्ड लगाने की जगह है, मैं इसको तब से इग्नोर कर रहा था और इससे ये वाला बटन एक्टिवेट हो गया, बट मेरे पास इसका कार्ड नहीं है। और कार्ड लेने के लिए गाइस शायद से मुझे ये वाला डोर ओपन करना पड़ेगा। सबसे पहले तो इस वाले रोबोट को मैं आगे खिसका देता हूँ, बट ये इस तरफ तो नहीं खिसक रहा भाई, खिसक गया। ओके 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 गाइस तो ये काफी ज्यादा ट्रिकी होने वाला है, मैं समझ चुका हूँ। अभी मुझे बैन बैन के स्टैचू को थोड़ा सा आगे करना है जिससे यहाँ पे और रास्ता क्रिएट हो जाएगा, बट ये तो मैं फंस गया। यहाँ पे कोई ऐसा खाली ब्लॉक ही नहीं है जिसको मैं इसकी जगह रिप्लेस कर पाऊं। एक काम करता हूँ, इसको बाद में देखेंगे, फिलहाल अभी चलते हैं इस वाली जगह पर क्योंकि यहाँ पे बहुत सारी जगह है और शायद से इसको मैं पॉसिबल कर सकता हूँ। अभी मैं इस वाले स्टैचू को यहाँ पे खिसका के बैन बैन का स्टैचू थोड़ा सा आगे कर देता हूँ, let's go. और ये वाला स्टैचू मैं यहाँ पे आगे खिसका सकता हूँ और अब बारी है इस वाले स्टैचू की, लेट्स गो। ओके गाइस तो अभी मैं चाहे तो banban को यहाँ पे एक स्टेप और आगे कर सकता हूँ, बट उससे अपना रास्ता और ज्यादा ब्लॉक हो जाएगा। तो मुझे यहाँ पे कुछ दिमाग लगाना पड़ेगा। सबसे पहले एक काम करता हूँ, इसको मैं आगे खिसकाता हूँ, तो उसके बाद मैं banban को सामने लाके लेफ्ट कर दूंगा, जिससे मैं यहाँ पे लाके इसको राइट करके सामने इससे कनेक्ट कर सकता हूँ। Let's go भाई, ट्राई करके देखते हैं, इसको थोड़ा सा और आगे खिसकाते हैं। ओके तो ये वाला स्टैचू भी मैंने आगे कर दिया है। अब शायद से मैं banban को यहाँ पे राइट खिसका सकता हूँ और इस वाले स्टैचू को वापस से पीछे करके मैं यहाँ पे एक और रास्ता बना सकता हूँ। Let's go भाई, ये काफी ज्यादा सही है। भाई banban वहां पे खड़ा होकर देख रहा है, इससे अच्छा तो हमारी हेल्प ही कर दे। खैर कोई नहीं भाई, वो हमारे साथ आ गया, वही बहुत ज्यादा बड़ी बात है। ओके अभी यहाँ पे banban को करते हैं थोड़ा सा लेफ्ट और उसके बाद मुझे बस इसको यहाँ पे आगे करना है, जिससे शायद से ये वाला बल्ब ग्लो होना चाहिए। भाई ग्लो हो जाए यार, ऐसा मत कर प्लीज भाई, मैंने बहुत ज्यादा मेहनत करी है। गाइस वैसे ये मैंने करा तो एकदम सही है, बट इससे कुछ हुआ नहीं है, मुझे समझ नहीं आ रहा मैंने गलत क्या करा है। एक बार किसी दूसरे स्टैचू को यहाँ पे आगे करके देखते हैं, इसको वापस से पीछे भेज दो, क्या पता यही वाला स्टैचू खराब हो। अब बस मुझे यहाँ पे इसको दो बारी आगे करना है और अगर ये हो गया तो अपना काम बन जाएगा, लेकिन ये आगे नहीं जा रहा है। और यहाँ पे मैंने इस वाले स्टैचू को भी आगे कर दिया है, बट ये भी काम नहीं कर रहा है। ओके ओके ओके, तो गाइस मुझे banban का स्टैचू उस वाले बल्ब की जगह इस वाले बल्ब के आगे लाकर खड़ा करना है। भाई तब से मैं बेफालतू का यहाँ पे दिमाग लगाया जा रहा था और उससे कुछ फायदा हो नहीं रहा था। मुझे लगा था कि इसको मैं यहाँ पे खड़ा करूंगा तो ये बल्ब ग्लो करने लग जाएगा, जिससे ये वाला गेट ओपन होगा। खैर ठीक है भाई, मुझे समझ आ गया यहाँ पे करना क्या, तो मुझे बस इसको अभी उठा के इस वाली जगह पर लाके खड़ा करना है। Let's go भाई, अभी अपना काम वापस से स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले मुझे इसको यहाँ पे राइट करना पड़ेगा और अभी banban को पीछे करते हैं। Let's go. Okay तो मैंने वापस से सिचुएशन को खराब कर दिया है। ओके तो banban का स्टैचू मैं बीच में लेकर आ चुका हूँ। अब बस मुझे इसके लिए जगह बनानी है ताकि मैं इसको यहाँ पे लाके आगे खड़ा कर सकूं। गाइस वैसे मुझे सच में garten of banban के सारे के सारे पजल्स बहुत ज्यादा पसंद आते हैं भाई, इसको सॉल्व करने में अलग ही मजा आता है। चलो ठीक है, मैंने इसका रास्ता क्लियर कर दिया है। अब बस इसको यहाँ पे खिसकाते हैं और आगे इसको करने के बाद अपना एक काम तो डन हो जाना चाहिए। Let's go भाई, अभी मैंने इसको कर तो दिया है, बट शायद से गाइस मुझे दोनों ही कंप्लीट करने पड़ेंगे तभी अपना काम बनेगा। चलो ठीक है भाई, हमने कम से कम एक तो सॉल्व कर दिया है। अब बारी है दूसरे वाले पजल की और यहाँ पे तो लाइट ही नहीं जल रही है, ये क्या सीन है भाई। वैसे गाइस यहाँ पे जो लाइट व्हाइट कलर की थी उसको मैंने इसके स्टैचू के बाद ग्रीन कर दिया, तो ऐसा भी हो सकता है कि शायद से मुझे इसको वापस से उस वाली लाइट की तरफ लेके जाना हो, क्योंकि गाइस अगर देखा जाए तो अपने पास सिर्फ और सिर्फ अभी यही काम बचता है इस वाली लाइट को ग्रीन करने का। अगर यहाँ पे लाइट होती तो पहले मैं इस वाले को आगे करता, लेकिन शायद से मुझे पहले ये करना पड़ेगा। तो ठीक है भाई, वापस से काम पे लग जाते हैं। अब मुझे इसको वापस से पीछे लेकर आना पड़ेगा, लेकिन उसके लिए शायद से इस वाले रोबोट को आगे करते हैं। अरे नहीं नहीं नहीं, मैंने गलत कर दिया है, वापस इसको पीछे करो। अब banban को भी पीछे करते हैं। ओके ये आ चुका है अपनी वापस से उसी जगह पर। अब मुझे इसको बस राइट करना है। मैं इसको राइट वाले रास्ते से ना ले जाकर इधर से लेफ्ट कर दूंगा ताकि ये डायरेक्ट इसके रास्ते में आ जाए। इसको खिसका है लेफ्ट की तरफ, इसको खिसका है सामने की तरफ। अब बारी है banban के स्टैचू की, इसको खिसकाते हैं एक और बार लेफ्ट की तरफ, इसको करते हैं और राइट में, इसको करते हैं एक और बार राइट में। अब banban का स्टैचू भाई बिल्कुल क्लियर है पीछे जाने के लिए, और अगर जो मैंने सोचा है वो सच है तो गाइज यहाँ पे ये लाइट ग्रीन ओके भाई ये ग्रीन हो चुकी है। और गाइस वहाँ पे सामने इस वाली लाइट के अंदर भी, मतलब इस वाले बल्ब के अंदर भी लाइट आ चुकी है। लेट्स गो भाई, ये कितना सही है। मतलब यार मुझे सच में बहुत ज्यादा मजा आ रहा है पजल सॉल्व करके, पजल सॉल्व करके। पता नहीं भाई मैं एक तो जल्दी जल्दी में कुछ ज्यादा ही अजीब सा बोल जाता हूँ, बट यार प्रॉब्लम तो यहाँ पे अभी भी सेम ही है। मैं इसको अगर आगे नहीं खिसका, ओ भाई अब खिसक रहा है। लेट्स गो। अभी अपने पास एक ब्लॉक एक्स्ट्रा हो चुका है, तो इसका मतलब मैं यहाँ पे banban की जगह भी बना सकता हूँ। इसको करते हैं आगे की तरफ। अब मैं इस वाले रोबोट को यहाँ पे खिसका के राइट कर सकता हूँ, जिससे भाई अपना रास्ता क्लियर हो जाएगा। और ये हो गया अपना काम डन। लेट्स गो भाई, अब मुझे बस इस वाले को वापस से पीछे लेकर आना पड़ेगा, जिससे अपना 100% काम डन हो जाएगा। अभी हमने 75% डन कर दिया है। ओके तो इसको वापस से पीछे धकेलना स्टार्ट करते हैं। लेट्स गो। अभी तो रास्ता बहुत ज्यादा क्लियर है। देख रहे हो गाइस, एक भी ऐसी पजल नहीं है जो मैं खुद ना सॉल्व कर पाऊं। वैसे अपनी तारीफ करना ठीक नहीं है, बट ठीक है भाई, मैंने खुद ही सॉल्व करी है तो मैं अपनी तारीफ करूंगा। लेट्स गो भाई, अपना पजल फाइनली सॉल्व हो चुका है, जिससे ये वाला डोर ओपन हो गया है। भाई फाइनली इसको मैंने ओपन कर दिया और इसके अंदर से मुझे रेड कार्ड मिला है, जिसको मैं यहाँ पे लगा सकता हूँ। बट गाइस इस वाले कार्ड के ऊपर फ्लोर माइनस फाइव लिखा हुआ था, और जहां तक मुझे याद है अभी हम शायद से माइनस सिक्स पे बैठ, कोई दिक्कत नहीं है, फिलहाल मैंने इसको ओपन कर दिया है। और लेट्स गो भाई, अबे ओ भाई, अबे ये क्या है?
Watch out!
मुझे लगा कोई टॉय वगैरह है, बट ये तो कुछ अलग ही चीज है।
What is that doing in here?
और गाइस यही है वो MONSTER जो क्वीन बाउंसीलिया की पॉकेट में से निकले हैं, और क्योंकि यहाँ पे बहुत ज्यादा रोशनी है तो वो जाके अपना अंधेरे में छुप चुका है। ओ यहाँ पे एक एरो है और ओए, ये कुछ पड़ा हुआ है, ये क्या है?
Hey, is that guy over there a friend of yours?
हाँ ओ भाई guys यहाँ पे सर डाडा डू आ चुका है भाई साहब।
You can tell him to get down now. It's not like we're gonna eat his pancreas. Hey, you can get down now.
लेकिन ये
We're friendly.
ओके ओ भाई, अबे क्या भाई, मुझे लगा banban उससे बात कर रहा है और सॉल्व कर रहा है, बट उसने तो मुझ पे एकदम से अटैक कर दिया। ओके शायद से वो यहाँ से जा चुका है, बट भाई उसने मुझ पे अटैक क्यों करा भाई? तू बात कर रहा था उससे। वैसे banban ने बोला था कि हम फ्रेंडली है, उसने फिर भी मुझ पर अटैक करा, बट खैर कोई दिक्कत नहीं, फिलहाल अभी अंदर चलते हैं। और ये डोर इट्स ऑलमोस्ट ओपन, यहाँ से ये ओपन नहीं होने वाला है, बट गाइस इसको मुझे ओपन करना पड़ेगा। पता नहीं भाई क्या अजीब सा सीन था।
Hey, is that guy over there a friend of yours?
ओके ओ भाई ये वापस से आ चुका है। रुक जाओ रुक जाओ, मैं एक काम करता हूँ, मैं जाता हूँ सीधा अंदर छुप जाता हूँ।
You can tell him to get down now.
भाई वो मेरा फ्रेंड नहीं है।
It's not like we're gonna eat his pancreas.
okay मैं यहाँ पे आराम से छुपा हुआ हूँ। ओ भाई banban को मार दिया इसने। ओके मैं, मुझे नहीं पता गाइस मुझे क्या करना चाहिए, बट अभी मैं बाहर तो नहीं जा सकता और ये डोर बंद हो चुका है।
So, you are my liberator. Did you read my warning?
okay
You had your chance to escape my mayhem.
Okay ओ भाई साहब, ओ तेरी भाई साहब पीछे से बिटर गिगल आ गया और उसने उसके ऊपर चढ़ गया। पता नहीं भाई ये सब क्या चल रहा है। ओ भाई शायद से ये भी पिट गया और ये तो पक्का गए, ये दोनों तो मर गए भाई, मुझे पक्का पता है। गाइस वो हमारी मदद करने के लिए आया था भाई, मुझे लग रहा था कि वो एक्टिंग कर रहा है, बट ये तो सही बंदा निकला। लेकिन सर डाडा डू कहाँ पर गया भाई? अभी मैं ये डोर ओपन करूँ क्या?
क्या मैं ये डोर ओपन नहीं कर सकता? ओके अच्छा तो जो मेरे को स्टिक बाहर से मिली थी उसको मैं यहाँ पे लगा के इसको ओपन कर सकता हूँ। Let's go, थोड़ा सा और मुझे यहाँ पे जान लगानी पड़ेगी। ये वाला डोर लॉक्ड है बुरी तरीके से। ओके अबे हो जा भाई, कितनी जान लगानी पड़ेगी। और let's go, यहाँ से मुझे एक कार्ड मिल चुका है जिसको मैं यहाँ पे लगा के बाहर निकल सकता हूँ। ओके भाई एक तो इसको पता नहीं क्या हुआ, एक तो ये बेचारा हमारी वजह से पिटता ही रहता है। लास्ट टाइम नैब नैब ने इस पे अटैक करा था और अभी तो भाई सर डाडा डू ने इस पे अटैक करा है, बट वो गया कहाँ पे भाई? सामने बीटर गिगल भी पड़ा हुआ है। लेकिन गाइस अभी इन दोनों की हालत बहुत ज्यादा बुरी है। मुझे तो लग रहा है गाइस शायद से मर चुका है। बैन बैन तो गाइस कोई रिस्पॉन्स नहीं दे रहा है और शायद से गाइस अभी ये भी मर चुका है। सर डाडा डू ने भाई इसको बहुत ज्यादा ऊपर से फेंका था भाई, लेकिन ये हमारी हेल्प करने आया था। और गाइस अभी मैं वापस से अकेला हो चुका हूँ, मुझे नहीं पता मैं क्या करूँ, बट ये दोनों मर चुके हैं। क्या मुझे यहाँ से वापस से बाहर निकलना चाहिए? वैसे मुझे वो स्विच तो मिला नहीं है जिसको मैं ओपन करके वो स्विच ग्रीन कर दूं, बट शायद से गाइस अभी यहाँ से बाहर निकलना ही ठीक होगा, क्योंकि अभी यहाँ पे सर डाडा डू आया था तो इसका मतलब वो यहाँ पे वापस भी आ सकता है। ओके गाइस तो शायद से अभी मुझे इन दोनों को यहाँ पे छोड़ के आगे बढ़ना चाहिए। वैसे उस छोटे से रूम के अंदर से भाई वो जो MONSTER निकला था वही था जो क्वीन बाउंसीला की पॉकेट में से निकला है। और गाइस ऐसे MONSTER सिर्फ एक नहीं बल्कि बहुत सारे हैं और इन सारे मॉन्स्टर्स का हेड है सर डाडा डू. पता नहीं वो कहाँ से आया, शायद से क्वीन बाउंसीला की पॉकेट में से ही आया है, बट जो भी है वो उनका लीडर है, इतना मुझे पता है, और उसका साइज उनसे बहुत ज्यादा बड़ा है। और गाइस अभी मैं वापस से आ चुका हूँ उस पर्पल डोर के पास, क्योंकि अभी मेरे पास इसका कार्ड आ चुका है। Let's go, ये मैंने ओपन कर दिया। वैसे गाइस अभी हमारे साथ कोई भी नहीं है तो मुझे वापस से अकेला ही जाना पड़ेगा। भाई मैंने पहले भी बोला था कि जो भी हमारे साथ आता है वो हमें बाद में अकेला ही छोड़ देता है। और यहाँ पे बहुत ज्यादा अंधेरा है, मैं पहले अपने ड्रोन को यहाँ पे बुलाता हूँ। पहले उपीला बर्ड का बेबी था, उसके बाद शेरिफ टोटसर, उसके बाद बैन बैन, और पता नहीं भाई आगे जो भी आने वाला है वो भी पिटने वाला है, इतना मुझे पता है। ओके गाइस तो मैं नीचे तो आ चुका हूँ, यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ एक ही डोर है जिसको मैं ओपन कर सकता हूँ। Let's go. ये क्या है भाई? ओके ये कौन है?
Hold up, let's stay together.
ओ ये जिंदा है? अबे ये बच कैसे गया?
My head hurts. Did you see where Sir Dadadoo went after our skirmish?
Okay तो नहीं भाई मैंने उसको नहीं देखा, वो कहाँ पर गया है?
Wait, I know this place.
Okay ये जगह क्या चीज है?
The switch should be on the office above, but getting in there won't be easy.
ये तो जेल लग रही है भाई। Okay
If you could cover me from above while I fix these switches down here, we might just be able to get into that office.
okay तो मुझे इसको cover करना है। Okay समझ गया मुझे करना क्या है।
I'm ready when you are.
Okay guys तो अभी इसने मुझे बताया कि हमें यहाँ पे कोई चार लॉक्स फिक्स करने हैं जिसमें ये हमारी हेल्प करने वाले हैं, लेकिन गाइस उसके लिए हमें इसकी भी हेल्प करनी पड़ेगी। तो ठीक है फिलहाल अभी देखते हैं यहाँ पे करना क्या क्या है। वैसे यहाँ पे बहुत सारे बटन्स मुझे नजर आ रहे हैं जिसको मैं प्रेस नहीं कर सकता हूँ। ओके यहाँ पे चार इलेक्ट्रिकल बोर्ड्स है जो कि शायद से ये फिक्स करेगा और मुझे जाना है ऊपर वाले फ्लोर पे, और ऊपर जाने का रास्ता है इस तरफ से। और यहाँ पे भी बहुत ज्यादा अंधेरा है, वैसे यहाँ पे थोड़ी बहुत लाइट लगी हुई है, इतना कोई डरने वाली बात नहीं है। और गाइस यहाँ से मैं पूरी जगह देख सकता हूँ। ओके तो गाइस यहाँ पे भी सेम वही दो प्रोजेक्टर लगे हुए हैं जो हमने इंट्रोडक्शन सेक्टर में देखे थे, बट वो एक प्रोजेक्टर थे और ये शायद से कोई लाइट है। और अच्छी बात तो ये है कि इसको मैं ऊपर नीचे भी मूव कर सकता हूँ। Let's go भाई, ये काफी ज्यादा कूल है। और शायद से इसी लाइट की मदद से मुझे बीटर गीगल की हेल्प करनी है जब वो अपना काम कर रहा होगा नीचे। तो ठीक है भाई, और देखते हैं यहाँ पे क्या क्या चीजें। और भाई सामने है वो वाला बटन जिसको मुझे प्रेस करना है, जिससे अपने मेन डोर की एक और लाइट ग्रीन हो जाएगी। और ये क्या है?
The ceiling lights need to charge, eyes on the ceiling. Okay guys, ये भी शायद से कोई बहुत ज्यादा बड़ी लाइट है और इसको मुझे चार्ज करना पड़ेगा। और यही है वो डोर जो मुझे लेके जाने वाला है मेरे बटन के पास। भाई मैं अंदर जाने के लिए काफी एक्साइटेड हूँ। वैसे वहां पे एक बटन है, बट सेम बटन मैंने सामने की तरफ भी देखा, एक बारी वहां जाके देखते हैं। ओके तो यहाँ लिखा हुआ है रिचार्ज सीलिंग लाइट। अच्छा तो गाइज यहाँ पे जो सीलिंग लाइट है जो वहां पे लिखा हुआ था कि चार्ज करनी है उसको मैं यहाँ से कर सकता हूँ। ओके गाइज तो मुझे ज्यादातर चीजें यहाँ पे समझ आ चुकी है। अब देखते हैं वहां पे उस बटन से क्या होता है। यहाँ पे लिखा हुआ है स्टार्ट रिबूट और इसको प्रेस करना है तो ओ भाई साहब ये क्या हुआ?
Don't panic! That was expected!
okay शायद से गाइज मैंने अभी अपना mission start कर दिया है और अभी शायद से बिटर गिगल वहां पे काम करना स्टार्ट करेगा।
Keep your eyes on the 12 lights around me. If they turn red, point one of the light poles at.
Okay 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 तो मुझे इन लाइट्स को कंट्रोल करना है।
If too many turn red without your interference, we're done for!
okay भाई साहब इसने मुझे स्टार्टिंग में डरा दिया है।
Eyes on the ceiling, too. The light up there needs to be recharged after each use.
Ceiling to okay okay तो शायद से मुझे ये वाली लाइट भी बार बार चार्ज करनी पड़ेगी जिसका बटन गाइस हमने वहां पे देखा था।
Here they come!
ओके अभी मुझे क्या करना है guys, cover bitter giggle from above. Okay अभी वो गया राइट साइड में, तो शायद से गाइस मुझे वो जो रेड लाइट जल रही है वहां पे लाइट फोकस करनी पड़ेगी। और भाई ऊपर एक MONSTER है, लेकिन गाइस वहां पे बिटर गिगल, ओ भाई साहब वहां पे एक और MONSTER है और शायद से गाइस जहां पे रेड लाइट जलेगी मुझे उस तरफ ये लाइट फोकस करनी है ताकि वहां से वो MONSTER चला जाए। ओके ये काफी ज्यादा डिफिकल्ट होने वाला है भाई, ऊपर से ही आ गया जिसका मैं, ओ शायद से गाइस मुझे ये वाला बटन प्रेस करना पड़ेगा।
One down!
रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ। ओके ओ भाई साहब गाइस अभी हमने शायद से एक पार्ट कंप्लीट कर दिया और ये क्या हुआ है अभी, क्या मुझे, अबे भाई क्या, अच्छा भाई अब समझ आया सीन क्या है। तो गाइस ये जो ग्रीन लाइट नीचे दिखाई दे रही है मुझे उस पर तब फोकस करना है जब वहां पे रेड लाइट हो जाएगी, और रेड लाइट का मतलब ये है कि वहां पे कोई MONSTER है जिससे मुझे बिटर गिगल को बचाना है। बट गाइस वो सब तो ठीक है, लेकिन यहाँ पे सीलिंग में से भी एक बहुत ज्यादा बड़ा MONSTER निकल कर आ रहा है और शायद से वो सर डाडा डू है, जिसके लिए मुझे ये वाली लाइट ऑन करनी पड़ेगी, लेकिन इससे पहले मुझे उसको रिचार्ज करना पड़ेगा जिसका बटन वहां सामने की तरफ है। भाई साहब ये बहुत ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड होने वाला है, मुझे समझ आ चुका है। और गाइस ये है वो बटन जिससे हम अपना मिशन स्टार्ट कर सकते हैं। ओके गाइस तो three two one let's go. अभी मैंने अपना मिशन वापस से स्टार्ट कर दिया है।
Don't panic!
अभी मैं भाई इस वाली लाइट के पास आके खड़ा हो चुका हूँ।
If too many done for!
okay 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 भाई समझ आ गया मुझे, जल्दी कर।
Eyes on the ceiling, too. The light up there needs to be recharged after each use.
हाँ गाइस मुझे सीलिंग पे भी ध्यान रखना पड़ेगा, वहां से भी बहुत ज्यादा बड़ा MONSTER आ रहा है। ओके तो बिटर गिगल अपना काम करना स्टार्ट कर चुका है और मुझे बिटर गिगल को ऊपर से कवर करना पड़ेगा। और ये रहा एक MONSTER, लेकिन वहां पे लाइट ऑलरेडी ग्रीन है तो शायद से मुझे दूसरी तरफ जाना चाहिए। वैसे अभी तक यहाँ पे सब कुछ क्लियर लग रहा है, एक भी लाइट मुझे रेड दिखाई नहीं दे रही है। भाई ये काफी सही है, लेकिन सीलिंग में से भी एक MONSTER आ सकता है। भाई नीचे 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 रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ, मुझे नीचे इसको फोकस करना पड़ेगा। लेट्स गो। ओके ये मैंने सही टाइम पे कर दिया और जल्दी से मैं ये वाली लाइट चार्ज कर देता हूँ ताकि ये MONSTER, भाई साहब इसको देखो मैंने अभी अभी लाइट चार्ज करी है, इसका मतलब मैं ये वाला बटन प्रेस कर सकता हूँ।
One down!
लेट्स गो। अभी गाइस मैंने ये वाला बटन प्रेस कर दिया जिससे ये MONSTER अंदर जा चुका है। बट गाइस शायद से मैंने कुछ गलती कर दी है जिससे अपना मिशन वापस से फेल होने वाला है।
अबे यार भाई ये काफी मुश्किल है। भाई अभी तो मैंने सब कुछ सही करा था। भाई साहब यहाँ पे कितनी सारी जगह है, एक दो तीन चार पाँच छह, भाई बारह जगह है जहाँ पे मॉन्स्टर्स आ सकते हैं और मैं ऊपर अकेला कंट्रोल कर रहा हूँ। और गाइस हमें यहाँ पे चार स्विचेस ठीक करने हैं जिसके लिए बेटर गिगल और मुझे, हम दोनों को बहुत ज्यादा मेहनत करनी पड़ेगी। ठीक है भाई तो अभी वापस से चलते हैं ऊपर वाले फ्लोर पर। अब मुझे पता चल गया वहाँ पे करना क्या है, तो ठीक है भाई इतनी ज्यादा दिक्कत होने नहीं वाली। और यहाँ पे एक नोट है। अभी गाइस मैं एक काम करता हूँ, इस वाली लाइट को ना मैं पहले ही नीचे कर देता हूँ, अगर वहाँ पे कोई आएगा तो मैं उसको सीधा फोकस कर दूंगा। ओके तो ये वाली लाइट भी मैंने नीचे कर दिया, अभी पूरा फोकस नीचे वाले फ्लोर पर है। बट गाइस प्रॉब्लम पता है क्या है, इस वाली जगह से भी एक बहुत ज्यादा बड़ा मॉन्स्टर निकल कर आ रहा है, जिसको मैंने अगर सही टाइम पे वो वाला बटन प्रेस करके भगाया नहीं तो वो हमारे ऊपर अटैक कर देगा। और वो वाला बटन दबाने के लिए पहले मुझे ये वाला बटन दबाना पड़ेगा, लेकिन नीचे इतने सारे बटन है कि वो सारे रेडी हुए जा रहे हैं। इतने सारे बटन मैं अकेला कैसे देखूं? बट गाइस हमें ये वाला बटन प्रेस करना है तो मुझे ये मिशन कंप्लीट करना ही होगा। और लेट्स गो, अभी मैंने इसको वापस से स्टार्ट कर दिया है। ओके गाइस तो अभी मैं बिल्कुल रेडी हूँ सारे के सारे मॉन्स्टर से फाइट करने के लिए। मैं यहाँ पर बीच में आके खड़ा हो चुका हूँ। जो भी लाइट यहाँ पर रेड होगी सबसे पहले मुझे उस पर अपना प्रोजेक्टर फोकस करना है।
Eyes on the ceiling, too.
और हाँ गाइस यहाँ से जो monster आएगा, मैं एक काम करता हूँ पहले जाकर क्यों ना ये वाली लाइट चार्ज कर दूं ताकि बाद में ये करने में मेरा टाइम वेस्ट ना हो।
The light up there needs to be recharged after each use.
ओके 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 गाइस वो मॉन्स्टर अब किसी भी टाइम यहाँ पे आते होंगे, मैं जाकर इस प्रोजेक्टर को नीचे कर देता हूँ। ओके तो फिलहाल अभी सारे बटन ग्रीन है और बेटर गिगल वहाँ पे अपना काम कर रहा है। वैसे एक बार सामने जाकर देखते क्या पता इस साइड वाले बटन रेड और मुझे ऊपर से उस मॉन्स्टर की आवाज आ रही है। ओ भाई साहब ये तो खुद ही आ गया। ओके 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 मुझे ये वाला बटन प्रेस करना है जिससे ये वाला मॉन्स्टर अंदर चला जाएगा। ओके अभी ये वाली लाइट नीचे फोकस करते हैं भाई, वहाँ पे बहुत सारे बटन रेड है और हमने चार में से एक स्विच ऑन कर दिया। लेट्स गो. ओके यहाँ पे राइट साइड में एक बटन रेड है, मैं एक काम करता हूँ इस वाली लाइट को यहाँ पे फोकस करके सीलिंग लाइट रिचार्ज करते हैं। ओके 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 मुझे बस जल्दी से जाकर इस वाली लाइट का बटन प्रेस करना है। लेट्स गो. इसको करा राइट में, अभी करते हैं इसको ऊपर की तरफ क्योंकि वहां पे एक और बटन रेड है।
Two more!
ओके गाइस तो अपना सेकंड स्विच भी फिक्स हो चुका है। मैं जल्दी से जाता हूँ सीलिंग लाइट को रिचार्ज करने। भाई साहब ये ऑलमोस्ट बाहर आ चुका है और यहाँ पे बहुत सारे बटन रेड भी है। लेट्स गो, मैंने सही टाइम पर इस बटन को प्रेस कर दिया और गाइस मुझे बहुत सारी चीजें एक साथ देखनी पड़ रही है। ओके तो थर्ड स्विच भी फिक्स हो चुका है। भाई बेटर गिगल बहुत सही काम कर रहा है और एक तो इस मॉन्स्टर ने अलग से दिमाग खराब कर रखा है। गाइस अभी सिचुएशन कंट्रोल से बाहर निकल रही है। ओके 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 फाइनली शायद से हमने ये कर दिया है।
Activate the switch and let's head back. I don't want to place.
ओ let's go, activate the switch, let's go. भाई अभी मुझे वो वाला बटन प्रेस करना है। भाई साहब फाइनली मैंने इतनी ज्यादा मेहनत के बाद ये ओपन कर दिया है और अभी शायद से मैं आराम से यहाँ पे सांस ले सकता हूँ। ओके यहाँ पे एक नोट है भाई, ये बकवास नोट है, मुझे ये नहीं पढ़ना, मुझे बस इस बटन को प्रेस करना है। भाई इसके लिए इतनी ज्यादा मेहनत करी एंड लेट्स गो। अभी भाई मुझे बहुत ज्यादा सही लग रहा है। ये अजीब से मॉन्स्टर भाई सच में दिमाग खराब कर दिया था। और भाई बिटर गिगल इसको मैं मान गया भाई ये बंदा मेरी बहुत ज्यादा हेल्प कर रहा है। भाई मैं तो इस पे शक कर रहा था कि ये एक्टिंग वगैरह कर रहा है, बट इसने तो सच में बहुत ज्यादा हेल्प कर दी। चलो इससे ये तो पता चला कि ये एक्टिंग नहीं कर रहा है, ये हमारी सच में हेल्प करना चाहता है और इसको अपनी गलती का एहसास है। और अब अच्छा मेरे पीछे चलना है इसको, लेट्स गो भाई अभी हमें यहाँ से बाहर निकलना है। लेट्स गो भाई मेरा ड्रोन भी यहाँ पर आ चुका है, बहुत देर बाद मैंने इसको देखा है। अबे इसके सर पे मत भिड़ भाई, वो काफी ज्यादा सही है। अभी अभी इससे मजे नहीं, अभी इससे मजे नहीं। अबे भाई तू गुस्सा मत हो, यहाँ ड्रोन थोड़ा ऐसी है। ओके गाइस तो हम फाइनली इतनी सारी सीढ़ियां चढ़ के ऊपर आ चुके हैं और भाई आज की वीडियो का हीरो है बेटर गिगल। पहले भाई इसने सर डाडाडू से फाइट करी, उसके बाद इसने उस चीज में मेरी हेल्प करी जो मैं अकेला बिल्कुल भी नहीं कर सकता था। और भाई ये सब कुछ बहुत ज्यादा क्रेजी था। और अभी फिलहाल मुझे जाना है सामने की तरफ और लेट्स गो गाइस अभी ये लाइट वापस से अपने आप जलना स्टार्ट हो चुकी है। और गाइस वापस से मुझे वही सब आवाज आने लग रही है, लेकिन कोई दिक्कत नहीं, अभी हमारे साथ बेटर गिगल भी है।
Hang on. We need to To talk.
Okay क्या बात करनी है तुझे? अब ये मत बोलिए भाई, तू ये सब मतलब के लिए कर रहा था कुछ।
We've been making great progress so far, and it's really getting my spirits up.
okay Okay वैसे हाँ हम साथ में मिलके काफ़ी अच्छा काम कर रहे हैं और इसको एक जोक सुनाना है।
I'm in the mood to tell a joke. Ready? What do you call a toad that's upset?
अबे भाई तेरे को शेरिफ टोड सर मिल गया ना भाई, बहुत सुनाएगा।
Unhoppy! <laughs>
भाई कितना घटिया। ओ भाई भाई सारे के सारे मॉन्स्टर्स हंस रहे हैं तेरे घटिया जोक पे।
Did you hear that?
हाँ मैंने सुना वो।
They laughed.
हाँ हाँ सब हंस रहे हैं भाई, अब सीधा निकल बाहर की तरफ।
Last time I told a joke, all I heard was yelling.
Okay तो इसको यकीन ही नहीं हो रहा है कि भाई इसके जोक पे भी कोई हंस सकता है। और अबे भाग के कहाँ जा रहा है, मुझे तो लेके चल। ओके गाइस तो आज का एपिसोड बहुत ज्यादा कूल था, मुझे बहुत ज्यादा मजा आया वो सारी की सारी पजल सॉल्व करने में। और अभी हम लोग वापस से भाग के आ चुके हैं उसी जगह पे जहाँ पे से बैन बलीना किडनैप हुई थी। और स्टिंगर फ्लिन यहाँ पे बैठा हुआ है। और क्या ये वही है जो मैं सोच रहा हूँ? गाइस यहाँ पे वो किटी सॉरस है जिससे हमारी फाइट हुई थी और इस केज के अंदर नैब नैब है। भाई सही है, तेरे को अंदर ही रहना चाहिए भाई, ये भरोसे के लायक नहीं। भाई इसकी जो फ्रेंड थी नैब नलीना, उसका मैंने ऑपरेशन करके हेल्प करी थी, मुझे लगा था ये ठीक हो गया, बट गाइस उसके बाद इसने हमारे ऊपर बहुत बार अटैक करा है। खैर ये तो ठीक है, बट ये यहाँ पे इतना उदास क्यों बैठा हुआ है और अभी ये मुझे कुछ कह भी नहीं रहा है। गाइस मुझे तो लग रहा है कि ये सारे के सारे मॉन्स्टर्स भी सर डाडा डू और उसकी आर्मी से डरे हुए हैं। पहले तो बड़ा अटैक कर रहे थे सारे के सारे मुझ पर, अब मैं ही हूं ना अकेला यहाँ पे बचाने वाला, तो सब मेरे पास आराम से बैठे हुए हैं। वैसे गाइस बाहर तो खैर हमें भी निकलना ही है। और अबे भाई यहाँ पे बैन बैन खड़ा हुआ है। ओ भाई साहब मुझे लगा ये मर चुका है, बट ये यहाँ पे आराम से खड़ा हुआ है।
All we need is one more switch and we're good to grab the scepter.
और हाँ गाइस अभी हमें बस लास्ट सेक्टर में जाकर वो आखिरी स्विच भी ऑन करना है, जिसके बाद वो वाला डोर ओपन हो जाएगा और फाइनली हम क्वीन के सेक्टर से ये सारी चीजें रोक पाएंगे।
I guess you could say our day won't be terrible for much longer.
एक तो भाई इसके जोक इतने घटिया होते हैं, ऊपर से खुद ही हंसता रहता है उनपे।
Anything happen while we were away?
वैसे हाँ गाइस अभी हम यहाँ पे बहुत टाइम बाद आए हैं, तो बिटर गिगल पूछ रहा है कि यहाँ पे कुछ हुआ है क्या?
Nothing. It's strange. Nabnab showed up, although I'm not sure if anyone would be happy to.
हाँ वैसे मैं ऑलरेडी देख चुका हूँ कि नैब नैब यहाँ पे आया हुआ है।
He tried some of his usual shenanigans, so I put him in a cage.
अच्छा तो यहाँ पर आकर भी भाई वो अपनी हरकतें कर रहा होगा, जिसकी वजह से बैन बैन ने उसको केज के अंदर बंद कर दिया है।
Also, your big cat friend just walked in here like he knew the place.
big cat friend? भाई वो मेरी कोई फ्रेंड वगैरह नहीं है। ओके तो ये यहाँ पर अपने आप चल कर आई है।
I didn't dare get close to it.
और भाई ये बंदा सच में अलग ही है। ओके गाइस तो अभी बीटर गिगल जा रहा है उस किटी सॉरस को अपना जोक सुनाने के लिए। भाई ये काफी अजीब है, बट अच्छी बात तो ये है कि भाई बैन बैन यहाँ पे वापस से आ चुका है। मुझे लगा था ये मर चुका है, बट अब यहाँ पे सही सलामत खड़ा है तो कोई दिक्कत नहीं। और गाइस मेरे पास दो टेप्स पड़ी हुई थी। ओ भाई साहब ये वो वाला मॉन्स्टर है जो हमने garten of banban 3 में एंड में देखा था। ओके मेरे पास वैसे एक और टेप पड़ी हुई है। ओ स्लो सेलिना जेल के अंदर बंद है और इधर से उधर भाग रही है या फिर गायब हो गई। ओके तो सारी टेप्स खत्म हो चुकी है और गाइस अब वापस से चलते हैं इस मैप की तरफ। हम लोगों ने स्टार्ट करा था स्टोरेज बेस से, उसके बाद हम गए इंट्रोडक्शन सेक्टर और आज हम गए थे पोटेंशियलिटी सेक्टर और हमारा नेक्स्ट सेक्टर है कंडीशनिंग सेक्टर। और गाइस अगर हम इस डोर की तरफ देखें तो यहाँ पे एक और स्विच ग्रीन हो चुका है, जिसको देख के मुझे काफी ज्यादा अच्छा लग रहा है। तो गाइस नेक्स्ट एपिसोड में हम जाने वाले हैं कंडीशनिंग सेक्टर। इस वीडियो पर एम करते हैं 15,000 लाइक्स का, तो जल्दी से जाकर गोल कंप्लीट कर दो ताकि इसका नेक्स्ट पार्ट जल्दी से आ जाए। और बहुत सारे लोग चैनल पर रेगुलरली वीडियोस देखते तो है बट सब्सक्राइब ही नहीं करते, तो जल्दी से जाकर सब्सक्राइब भी कर दो। हम 30,000 सब्सक्राइबर्स के बहुत ज्यादा क्लोज हैं। और मुझसे बात करने के लिए मुझे Instagram पे फॉलो कर लो, मैं वहां पर सबका रिप्लाई देता हूं। तो गाइस बस आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then see you soon.